मेजा प्रयागराज के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र रामनगर में लगा कूड़े का अंबार, मरीजों को बाहर की दवाएं लिखी जाती है एवं सरकारी दवाएं एक्सपायरी होने पर कूड़े की तरह जलाई जाती है। सफाई के नाम पर यहां बहुत ही खामियां हैं। पत्रकारों की टीम जब अस्पताल पहुंची तो देखा गया कि अस्पताल में बाहरी लोगों का बोलबाला है। स्वीपर लोग अपना काम नहीं कर रहे हैं। डॉक्टर द्वारा बाहर की दवाएं लिखी जा रही है। जेएसवाई के डिस्चार्ज स्लिप का 200 से 300 रुपए एवं जेएसवाई के कागज पर करीब 100 रुपए एवं रेबीज इंजेक्शन पे भी 20 रुपए से 50 रुपए तक लिए जाते हैं। डॉक्टरों द्वारा बाई नेम पैथोलॉजी एवं मेडिकल स्टोरों पर मरीजों को भेजते हैं। रात्रि में डॉक्टर रहते हैं तो जरूर, लेकिन अपने आवास पर, अपने चैम्बर पर नहीं आते। रात्रि में मरीज भगवान भरोसे रहते हैं। इस लापरवाही के विषय पर स्वास्थ्य विभाग क्या कार्यवाही करेगी, ये सोचने वाली बात है। मेजा प्रयागराज से सतीश गुप्ता की रिपोर्ट, SAMACHar INDIA NEWS, मेजा प्रयागराज।